मंगलबद क्या होता है? मंगलबद क्या होता है?
बद्ध मतलब
मंगलबद के कॉन्सेप्ट को ध्यान से समझो। मंगलबद मैं आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। मंगलबद का कॉन्सेप्ट आपको पढ़ाऊंगा थ्योरेटिकल और फिर सिम्टम बेस। थ्योरेटिकल ऐसा है, जिसने थ्योरेटिकल पे ध्यान दे दिया ये समझ लो वो कंफ्यूज हुआ ही हुआ। थ्योरेटिकल पे मंगलबद का जिसने ध्यान दिया वो समझो कंफ्यूज हुआ ही हुआ, और जिसने प्रैक्टिकल समझ लिया वो पार हुआ ही हुआ। थ्योरी पढ़ के बता दूं, नोट्स खोल लिए मैंने, सुन लेना ध्यान से, नोट्स तुम्हारे पास आ जाएंगे, टाइम वेस्ट नहीं करूंगा ये समझाने में। क्वेश्चंस लेने हैं, एक्चुअली आज मैं क्वेश्चंस लेना चाहता हूं, पिछली बार के भी क्वेश्चंस अटक रहे होंगे, ठीक है। अगर आपकी जन्म कुंडली में बुध व केतु एक हाउस, छठे हाउस में इकट्ठे आ गए तो आप मंगलबद हैं। मंगल केतु कुंडली में कहीं भी इकट्ठे होंगे तो मंगलबद हो जाएगा। केतु पहले घर में हो या आठवें घर में हो तो मंगलबद हो जाएगा। मंगल तीसरे हाउस में हो तो मंगलबद हो जाएगा। बुध पहले और तीसरे घर में हो तो मंगलबद हो जाएगा।
हाँ।
शुक्र नौवें घर में हो तो मंगलबद हो जाएगा।
ਕਿਵੇਂ ਕਰਾਂ?
मुनीष जी, सूर्य छठे हाउस में हो तो मंगलबद हो जाएगा। मंगल छठे हाउस में हो तो मंगलबद हो जाएगा। केतु तीसरे घर में हो तो मंगलबद हो जाएगा। मंगल चार और आठ में अकेला हो तो मंगलबद हो जाएगा। बुध शुक्र इकट्ठे हो तो मंगलबद हो जाएगा। सूर्य अकेला आठ में हो तो मंगलबद हो जाएगा। सूर्य दस में हो तो मंगलबद हो जाएगा। सूर्य पांच या नौ में हो तो मंगलबद हो जाएगा। चंद्रमा बारह में हो तो मंगलबद हो जाएगा। मंगल केतु कहीं भी इकट्ठे हो तो मंगलबद हो जाएगा। बृहस्पति सात में हो तो मंगलबद हो जाएगा। सूर्य ग्यारह में होगा तो मंगलबद हो जाएगा। सूर्य चंद्र किसी भी तरीके से मंगल को सहायता ना दे तो मंगलबद हो जाएगा, ठीक है। सूर्य चंद्र अगर मंगल को सहायता दे देंगे तो मंगलबद परिहार हो जाएगा। अब आप लोगों ने ये सुना, मैंने इतनी जल्दी से बोला ये, मेरे ख्याल से इस हिसाब से 99.999999 कुंडलियां मंगलबद्ध होंगी। इसके कुछ परिहार दिए गए हैं। परिहार मतलब अगर ऐसा हो जाता है तो मंगलबद नहीं होगा। जैसे सूर्य बुध किसी भी कुंडली में इकट्ठे हो तो मंगलबद नहीं होगा। मंगल बुध आठवें घर में इकट्ठे हो तो मंगलबद नहीं होगा। सूर्य बुध तीन या चार में हो तो मंगलबद नहीं होगा। चंद्रमा एक दो तीन चार आठ में हो तो मंगलबद नहीं होगा। सूर्य और चंद्र किसी भी तरीके से मंगल को सहायता दे दें तो मंगलबद नहीं होगा।
ठीक है, अब मंगलबद की असली कॉन्सेप्ट समझो। अब तक तो एक ऐसी चीज चल रही थी जिसको पढ़ोगे और कंफ्यूज होगे। मंगलबद सिंपल सी चीज, आपने अपने जीवन में ऐसे लोग देखे होंगे जिनके साथ जीवन में जब भी कभी कोई खुशियां मनाते हैं, ठीक है, जो भी व्यक्ति, ये ऐसे लोग होते हैं अपने जीवन में जिनके जीवन में खुशियां मनानी अलाउड नहीं होती। सिंपल, लिटरली बंदे की शक्ल देखोगे ना, थोड़ी सी तुमने मेडिटेशन करके सामने से दिखता है ये तो मंगलबद्ध बंदा, चेहरा अलग हो जाता है उसका। डॉक्टर साहब साइंटिफिकली मेडिकली भी मानते हैं ना, जो बंदा कभी खुश नहीं रहता वो क्या होगा, क्या मंगलबद्ध होगा, मतलब क्या उसका चेहरे पे नूर तो होगा नहीं।
बिल्कुल। बिल्कुल सर।
मंगलबद का चेहरा अलग से दिखता है। मंगलबद होता क्या है, जब भी वो कभी जीवन में खुशियां मनाएगा तो उसके जीवन में कांड होंगे। खुशियां अलाउड ही नहीं है, खुशियां अलाउड ही नहीं है। बर्थडे पे केक काटा, कलेश हो गया घर में। बर्थडे पे केक काटा, नोटिस आ गया। साक्षी जी अच्छा लगता है ना, अपने बर्थडे पे केक काट रहे हैं, सेलिब्रेट कर रहे हैं, दोस्त हैं, फ्रेंड्स हैं, फैमिली के लोग हैं, रिलेटिव्स हैं, और उसी टाइम कोई ऐसा आ जाए भाई तुम्हारी फैमिली में कुछ यहाँ कांड हो गया, तो मूड हो गया खराब, स्पॉइल हो गया। आप देखोगे जीवन में बहुत से लोग ऐसे होते हैं ऐसे। समीर जी, ज्योतिष को जीना है, जैसे मैं बताता हूँ ना, आप देखते हो ना कोई वीडियो नहीं आती, एक बंदा आरती उतार रहा है, गाड़ी खरीद के लाया है और पीछे से दूसरी गाड़ी ने आके ठोक दिया उसकी गाड़ी को, हो गया उसका मजा किरकिरा। This is what we called Mangal Badh. खुशियां अलाउड नहीं है। आज बर्थडे का केक काटा है निधि जी, ठीक है, थोड़ी देर पता चला सास फूल गई, सास से नाराज होगी, नाराजगी होगी। आज बर्थडे का केक काटा है, अगले दिन गवर्नमेंट का नोटिस आ गया। आज बर्थडे में सेलिब्रेट कर रहे हैं, डीजे लगाया है, कल सुबह गवर्नमेंट का नोटिस आया हुआ है जी तुम्हारा तो होटल तोड़ देंगे, सील कर देंगे, तुम्हारा तो घर सील हो जाएगा, तुम्हारी तो दुकान सील हो जाएगी। This is what Mangal Badh is. Notice आना। मंगलबद्ध के बड़े प्यारे प्यारे उपाय हैं। पहले ऑटोमेटिकली होते थे, आजकल थोड़े पढ़े लिखे लोग हो गए हैं तो कम तरीके से होते हैं। समझाऊंगा, आऊंगा उस पर। मंगलबद को मैं थोड़ा एलिबरेट करके समझाता हूँ, लोग इसको जल्दी खत्म करते हैं, मेरा थोड़ा टाइम लगता है मंगलबद में ना। <coughs> ठीक है, ठीक है। अब मंगलबद में बहुत सी चीजें, फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं बताता हूं, मैं और मेरी मम्मी वी वेंट हरिद्वार। मेरी माँ को नहा के बहुत अच्छा लगा, she was very happy, she was feeling good, बहुत अच्छा लगा। ठीक है समीर जी, एंड मतलब खुश है वो। हरिद्वार से दस किलोमीटर चले हैं, अपने घर की तरफ आ रहे हैं, फोन आ गया कोई उल्टा सीधा उनके पास, वो परेशान हो गई।
ठीक है, हम कहीं भी किसी भी तीर्थ स्थान पे घूमने गए, उसके बाद आते समय मेरी माँ ने झगड़ा करना ही करना बिना बात पे, पापा के साथ किसी के साथ कर देती थी ऐसे ही। और झगड़ा भी ऐसा करना कि सामने वाले को परेशानी ना हो, खुद को परेशानी ज्यादा हो, खुद टेंशन ज्यादा ले। ठीक है, अब सपोज मैं इसमें रेमेडी भी बता रहा हूं। अब जैसे हम लोग थे वाराणसी में, हम लोग डॉक्टर साहब वाराणसी से वापस आ रहे हैं, तो वाराणसी से वापस आते टाइम मेरे तो दिमाग में था, मैंने कहा वैसे कुछ ना कुछ कलेश पाना है, या तो मेरे साथ या इनके किसी के साथ। ठीक है, तो मैंने अपनी माँ को सिंपली कहा, मैंने कहा माँ एक काम हो गया खराब। बोली क्या? मैंने कहा मेरे तो पैसे गुम हो गए। बोली अरे पैसे कैसे गुम हो गए? मैंने कहा हो गए, मैं क्या बताऊं। बोला कितने थे? मैंने कहा तेरे को पता मैं गिनता हूं कभी। मैंने कहा इतने सारे थे, दो दो हजार के नोट मैंने यहाँ जेब में रखे थे, पता नहीं कहाँ गिर गए। भैया माँ ने तो टेंशन ले ली, खूब बढ़िया वाली टेंशन पाल ली। ठीक है, फ्लाइट से उतरे, दिल्ली लैंड करे, मैंने कहा वहां मिल गए पैसे, चार गाड़ियां दी। मैंने कहा तेरे को इस बात का दुख है पैसे मिल गए या इस बात की खुशी है? बोला खुशी है। ठीक चीज, चीजें सोल्व करी। इसमें होता है एक event planning technique, this is a temporary technique. Exact तरीका, एग्जैक्ट उपाय। पहले मंगलबद को समझ लो इसी तरीके से, और बहुत सारे लोग आएंगे आपके पास, उन्हें पता ही नहीं होता। घर में शादी हो रही है, ढोल बज रहे हैं, कुछ रिश्तेदार नहीं होते ऐसे जिनके घर में शादी होती है, उनके घर की शादी में हर बार कलेश होता है, हर बार कलेश होता है तगड़े वाला। बोले यार इनके घर में चाहे बर्थडे पार्टी हो जाए चाहे बड़ा होता है, इनके घर में कलेश तगड़े वाला होना ही होना है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी शांति से मिट जाते हैं। मंगलबद काफी लोग होते हैं, इसमें कोई वैसी बात नहीं, बहुत से लोग होते हैं मंगलबद। मंगलबद का ट्रीटमेंट करना बहुत जरूरी है। शादी हो रही है जी, कलेश पै गया, बसूड़ी पै गई जी, बिना बात की बसूड़ी पै गई। ठीक है, अब उस मंगलबद में, उस बसूड़ी वाले केस में क्या करा जाएगा? तरीके समझो, उपाय समझो। ठीक है, इसमें उपाय करे जाएंगे इसको हंड्रेड परसेंट करेक्ट करने के लिए। इसका एक तो है कि तीन धातु का छल्ला या कड़ा पहनना है। ठीक है, एक ग्राम गोल्ड, एक ग्राम सिल्वर और एक चार, दो ग्राम सिल्वर और चार ग्राम कॉपर का छल्ला पहन सकते हैं हाथ में बनवा के, रिंग फिंगर। हाथ में चांदी का बिना जोड़ का कड़ा पहन सकते हैं। जैसे ही हाथ में बिना जोड़ का चांदी का कड़ा पहनेंगे ना, बिना जोड़ का चांदी का कड़ा वैसे वहां ज्यादा काम आता है जहां मंगल चार में बैठ के मंगलबद्ध हो रहा होता हो, बट मंगल चार में होता है तो चौथे हाउस को खराब करता है। अभी थोड़ी देर पहले साथी ग्रह वाला पढ़ाया था ना, सांझी दीवार पढ़ाई थी ना, तीसरे हाउस में अगर चंद्रमा पहुंचा दिया तो वो चौथे हाउस के मंगल को मदद दे देगा। आ गया कॉन्सेप्ट समझ में सांझी दीवार वाला? सांझी दीवार का कॉन्सेप्ट कोई नहीं पढ़ाता है। कंचन जी मैंने पिछली बार सांझी दीवार बताई है, ठीक है, उस सांझी दीवार में ऐसे मदद करता है। इसका एक उपाय होता है, सुराही ले लो, सुराही में इनके कड़ों के वेट वगैरह सब नोट्स में लिखे हुए हैं, मैंने बोला नहीं, ठीक है, लेडीज के लिए अलग और मेल्स के लिए अलग, सब नोट्स में लिखे हुए हैं, पढ़ लेना, ठीक है। सुराही में देसी खांड भर के शमशान की साथ वाली दीवार में दबाना होता है। इसको हम पढ़ेंगे कि शमशान की दीवार कौन सी होती है, आठवां हाउस, शमशान होता है आठवां हाउस। आठवें हाउस में मंगल और बुध इकट्ठे पहुंचा देंगे ना साक्षी जी, तो भी वो मंगलबद परिहार हो जाएगा, ठीक है, तो भी वो मंगलबद परिवार हो जाएगा। चंद्रमा से मदद लेने की कोशिश करते हैं। एक तरीका और होता है, मिट्टी का तवा लेना है, मिट्टी के तवे पे आठ मीठी रोटियां बनानी है, ठीक है, मिट्टी का तवा लेना है, मिट्टी के तवे पे आठ मीठी रोटियां बनानी है और वो भी आठ दिन तक मिलानी है और कुत्तों को खिलाना है, ठीक है। मिट्टी के तवे पे आठ मीठी रोटियां बनानी है और आठ दिन तक कुत्तों को खिलानी है। अब रोटियां तो एक ही टाइम बनाओगे, उसके बाद उस तवे को लो और एक प्लास्टिक की बाल्टी होती है ना जो पेंट वाली, एशियन पेंट वाली, मतलब बर्जर की भी हो सकती है, जरूरी नहीं है एशियन की हो, उसमें पानी भर के उसमें मिट्टी का तवा डूबा रहे। ध्यान से सुन लेना, इसको पूरा नहीं बताता लोग और इसमें गलती करते हैं। तवे को मिट्टी में डूबा रहे और आठ दिन जब कुत्तों को खिला दो, उसके बाद इस तवे को वीरान जगह पे ले जाके तोड़ देना है। अब इसमें कुछ लोग ना कहते हैं जी तंदूर में बना लेंगे, एक तो तंदूर तोड़ता नहीं है कोई भी, और इसमें एक कंडीशन ये है कि जब वो रोटियां बनाई है ना, रोटियां, उन रोटियों पर लोहा टच नहीं होना चाहिए। तो चमचा भी, चमचा क्या बोलते हैं उसको, चिमटा, चिमटा बोलते हैं ना फीमेल, चिमटा ही बोलते हैं ना उसको, प्लकर जो टाइप का होता है उसको, वो भी देख के यूज करना है, वो लोहे वाला उस पर टच ना हो। अगर वो उस पर टच हो गया तो समझो दिक्कत शुरू हो गई। अगर इस तरीके से करोगे तो उस तरीके से आप निकल जाओगे इस लफड़े से, ठीक है, इस लफड़े से निकल जाओगे, ठीक है।
ठीक है जी। मंगलबद को पकड़ना जिसने सीख लिया, कुंडली में कोई भी उपाय कराते रहो, मंगलबद का नहीं हुआ तो समस्या रहेगी ही रहेगी। और मंगलबद को सिम्टम्स के थ्रू पकड़ो, सबसे बढ़िया रहेगा। दूसरा इसका एक उपाय होता है कि खुशी में मीठा नहीं बांटना, और मजबूरी में बांट ही रहे हो तुम, फैशन के मारे इतने ज्यादा ग्रस्त हो रहे हो कि भाई केक काटना ही है और केक बांटना ही है, तो पहले नमकीन बांट दो, अवॉइड करो मीठा बांटना। बर्थडे आया, बर्थडे पे चॉकलेट, मिठाई, स्वीट्स, इसकी जगह क्या करा, नमकीन के पैकेट बांट दिए। कुछ मीठा ना हो कि तो कुछ खड़वा हो जाए। आजकल तो कुरकुरे भी आ रहे हैं, लोग वो भी खुश होकर खाते हैं। सॉल्टेड पीनट्स भी आती है ना, वो कोटिंग वाली पीनट्स जो होती हैं, नहीं, ठीक है।